Hey guys, welcome to Apna Campus. मैं हूं pushpendra yadav। तो यार Delhi skill and entrepreneurship university के जो एप्लीकेशन फॉर्म्स हैं वो आ गए हैं। तो आज के इस वीडियो में हम उसी पे बात करने वाले हैं कि कैसे आपको इनका application form फिल करना है। तो यार यहाँ पे आपको बहुत सारे कोर्सेज मिलेंगे, like diploma courses, UG level की कोर्सेज, पीजी लेवल के कोर्सेज, लेटरल एंट्री, तो बहुत सारे कोर्सेज हैं। तो जिसके लिए आप भी आपको अप्लाई करना हो आप उसके लिए अप्लाई यहाँ पे कर सकते हैं। इसके अलावा जो delhi polytechnic एडमिशन्स होते हैं वो भी इस बार इसी से हो रहे हैं। तो आपको अगर delhi polytechnic में एडमिशन लेना है तो उसका फॉर्म भी आपको यहीं से फिल करना होगा। ओके, सो चलिए वीडियो में आगे की ओर बढ़ते हैं और बात करते हैं कि कैसे आपको ये फॉर्म फिल करना है। तो यार फॉर्म फिल करने के लिए सबसे पहले तो आपको आ जाना होगा इसकी official website पर। इसका लिंक मैं आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो वहाँ से लिंक पर जब आप लोग क्लिक करेंगे तो आप वेबसाइट पर आ जाएंगे। लिंक पर क्लिक करने के बाद आपके सामने ये वाला जो पेज अभी आपको यहाँ पे स्क्रीन पर दिख रहा है, कुछ इसी टाइप का पेज आपको वहाँ पे शो होगा। अब यहाँ पे आपको स्क्रॉल करके थोड़ा नीचे की तरफ आना है और जब आप लोग नीचे की साइड आओगे तो नीचे आपको यहाँ पे ऑप्शन दिख जाएगा अप्लाई फॉर एडमिशन्स का। इधर सारे कोर्सेज़ की लिस्ट आ जाएंगी, कौन कौन से कोर्सेज़ यहाँ पे कराए जाते हैं, full time diploma courses, part time diploma courses, lateral entry for diploma courses, under graduate courses, post graduate courses, diploma in pharmacy. तो ये सारे तरह के कोर्सेज हैं जो यहाँ पे कराए जाते हैं। और इसके बारे में यहाँ पे नीचे आपको डिटेल भी मिल जाएगी, इन्फॉर्मेशन बुलेटिन वगैरह भी आपको मिल जाएगा। तो अगर आप चाहें तो यहाँ पे उसको डाउनलोड करके पढ़ भी सकते हैं। फिलहाल आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले कि आपको फॉर्म फिल कैसे करना है, तो आज हम उस पर बात करेंगे। और बाकी जो अदर डिटेल्स हैं उसके बारे में अगर आप लोग जाना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे कमेंट करके बताना कि आप लोग किस कोर्स के लिए अप्लाई कर रहे हैं और क्या, तो मैं उस पर अलग स्पेसिफिक वीडियो बना दूंगा। ओके, आपको जो भी जानना हो, फीस स्ट्रक्चर जानना हो, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जानना हो, जो भी जानना हो कमेंट करके बताना, उस पर अलग वीडियो बना देंगे। फिलहाल चलिए चलते हैं, आज बात करते हैं कि फॉर्म कैसे फिल करना है। तो यार यहाँ पे सारे कोर्सेज़ का जो फॉर्म फिल करने का तरीका है वो सेम रहने वाला है। यहाँ पे मैं किसी भी एक फॉर्म फिल करके दिखा दूंगा एक कोर्स का। ये वीडियो, ये जो भी मैं आपको फॉर्म फिल करूँगा ये डेमो के लिए करूँगा, ठीक है, आपको समझाने के लिए फॉर्म फिल कैसे करना है। तो मैं यहाँ पे किसी भी एक कोर्स के लिए फॉर्म फिल करके दिखा दूंगा आपको। बाकी आपको जिस कोर्स के लिए करना हो वैसे ही आप लोग अपने फॉर्म कोर्स का भी कर सकते हैं। तो चलिए मान लीजिए मुझे फिल करना है फुल टाइम डिप्लोमा कोर्सेज, तो यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है अप्लाई now for CET, इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ। अब देखिए हमारे सामने जो लॉगिन वाला पेज है ये ओपन हो गया है। बट लॉगिन तो यार हम तब करेंगे ना जब हमने फॉर्म फिलअप किया हो, तो अभी तो हमने फॉर्म फिल किया नहीं है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे जो नीचे की तरफ लिखा हुआ है न्यू रजिस्ट्रेशन, इस पे जाएंगे और अपना एक न्यू रजिस्ट्रेशन करेंगे। तो चलिए इस पर क्लिक कर देते हैं। तो यहाँ पे जो रजिस्ट्रेशन वाला पेज है वो ओपन हो गया है। यहाँ पे सबसे ऊपर आपसे पूछा गया है आपका नेम क्या है, date of birth, gender, father's name, mother's name, email ID. नीचे आपसे बोला गया है क्रिएट पासवर्ड, एक आपको पासवर्ड क्रिएट करना है। जो भी पासवर्ड आप क्रिएट करेंगे उसको यहाँ पे नीचे कंफर्म में भी दोबारा एंटर करना होगा। फिर नीचे आपका मोबाइल नंबर क्या है वो डालना है। और फिर नीचे यहाँ पे जो कैप्चा शो हो रहा है, आपके केस में जो भी कैप्चा शो हो रहा होगा उसको यहाँ पे नीचे फिल करना होगा।
और ये सारी डिटेल आपको यहाँ पे एंटर करने के बाद नीचे यहाँ पे लिखा हुआ है साइन अप, ये आपको दिख रहा होगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। डिटेल्स एंटर करने के बाद आपसे पूछेगा कि जो भी डिटेल्स है इसको एक बार आप चेक कर लो, और चेक करने के बाद फिर नीचे लिखा आएगा कंफर्म करना है, तो यहाँ पे मैं मैं क्लिक कर देता हूँ कंफर्म पे। बट अगर आप एक बार चेक कर लेना, कुछ गलत लगे तो आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। अब आपका जो application form का रजिस्ट्रेशन है वो सक्सेसफुल हो चुका है। अब नीचे यहाँ पे बोल रहा है कि आप अपनी ईमेल आईडी चेक कर लो, वहाँ पे आपको ओटीपी आया होगा, आप एक बार चेक कर लेना। एंड नीचे यहाँ पे लिखा है बैक टू होम पेज, तो इस पर क्लिक करके आप बैक आ जाना। इतना करने के बाद इसी पेज पे आप वापस आ जाएंगे और यहाँ पे आप न्यू रजिस्ट्रेशन तो कर ही चुके हैं। अब आपको क्या करना है, एक्टिवेट योर अकाउंट नीचे लिखा हुआ दिख रहा होगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आपसे पूछा गया है यूजर नेम और enter activation code slash O T P। तो यूजर नेम आपका ईमेल आईडी होगा और ओटीपी आपके मेल पे आया होगा, तो वो यहाँ पे एंटर करके आपको सबमिट पे क्लिक करना होगा। और इतना करने के बाद आपका जो ये रजिस्ट्रेशन है, आपका जो अकाउंट है वो एक्टिवेट हो जाएगा। ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ आ चुका है कि हमारा जो अकाउंट है वो एक्टिवेट हो चुका है। और अब यहाँ पे लिखा है कि लॉगिन करने के लिए इस पर क्लिक कर देना। यहाँ पे जो लिखा है लॉगिन, इस पर आपको क्लिक कर देना होगा। फिर से आप इसी पेज पर वापस आ जाओगे और अब यहाँ पे जो लिखा हुआ है साइन इन, इस पर क्लिक करके आप अपने यहाँ पे लॉगिन कर सकते हैं अपने फॉर्म में। यहाँ पे आपसे पूछा गया है आपकी ईमेल आईडी क्या है, पासवर्ड क्या है, ये यहाँ पे एंटर करके नीचे लिखा हुआ है सबमिट, इस पर आपको क्लिक कर देना होगा। लॉगिन करने के बाद आप अपने डैशबोर्ड में आ जाएंगे। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन दिखेगा, माई एप्लीकेशन और यहाँ पे दिखेगा प्रीव्यू फॉर्म। तो पहले हमें जाना होगा माई एप्लीकेशन में और यहाँ से अभी हम, हमें अपना application form कंप्लीट करना होगा। इस पर हम क्लिक कर देते हैं माई एप्लीकेशन पे। अब यहाँ पे आपसे पूछा गया है कि आपको किस कोर्स के लिए अप्लाई करना है, full time slash part time courses, M Tech या एमसीए। तो हमें करना है फुल टाइम वाले कोर्सेज के लिए। मैं यहाँ पे फुल टाइम करके अब यहाँ पे आगे लिखा हुआ है प्रोसीड, इस पर मैं क्लिक कर दूंगा। अब यहाँ पे आपके सामने एक पॉपअप विंडो आएगी, इसमें यहाँ पे एक बॉक्स दिखेगा, इस पर आपको टिक कर देना होगा और नीचे लिखा हुआ है ऐड द कोर्स, इस पर आपको क्लिक करना होगा। अब यहाँ पे जो एप्लीकेशन इन्फो वाला पेज है ये यहाँ पे ओपन हो चुका है और अब इसमें हमें एक एक डिटेल हमारी एंटर करनी होगी। तो सबसे पहले हम यहाँ पे चलते हैं, जो लिखा हुआ है एप्लीकेंट डिटेल, इस पर आपको क्लिक कर देना होगा। यहाँ पे देखिए साइड में लिखा हुआ है ना एप्लीकेंट डिटेल, इस पर आपको क्लिक कर देना होगा। यहाँ पे जब आप क्लिक करोगे तो कुछ डिटेल्स तो ऐसी होंगी जो आपने पहले फिल करी होंगी, बट कुछ डिटेल आपसे अब यहाँ पे पूछेगा। तो यहाँ पे लाइक नेशनलिटी, तो इंडियन आप डाल देना। रीज़न आपका क्या है, तो यहाँ पे आउटसाइड दिल्ली या दिल्ली जो भी आपका है वो आप डाल सकते हैं। फिर नीचे आपसे पूछा गया है कैटेगरी आपकी क्या है, जो आपकी जिस भी कैटेगरी से आते हैं आप वो यहाँ पे एंटर कर देंगे। पीडब्ल्यूडी कैटेगरी से आप आते हैं या नहीं, यस या नो जो भी है आप वो कर देंगे। क्या आप डिफेंस पर्सन हैं, तो यहाँ पे यस या नो जो भी है आप वो फिल कर देना। आप कश्मीरी माइग्रेंट हैं तो यहाँ पे भी यस या नो जो भी है आप वो फिल कर देना। इसके बाद नीचे आपसे पूछा जाएगा आपका परमानेंट एड्रेस, तो यहाँ पे आपका जो भी एड्रेस है वो आपको यहाँ पे एंटर करना होगा, ठीक है। और यहाँ पे आपका स्टेट ना का नाम पूछा जाएगा, आपका पिन नंबर क्या है, कोई अल्टरनेट मोबाइल नंबर है आपको यहाँ पे एंटर कर सकते हैं। नीचे आपका करस्पॉन्डेंस एड्रेस पूछा जा रहा है, अगर दोनों सेम है तो यहाँ पे आगे लिखा है बॉक्स, इस पर टिक कर देना। अगर दोनों अलग अलग हैं तो आप यहाँ पे अलग अलग एंटर कर सकते हैं डिटेल। और सब कुछ फिल करने के बाद यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है सेव एंड प्रोसीड, इस पर आपको क्लिक कर देना होगा। इतना करने के बाद अब यहाँ पे आगे हमें अपनी फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड करना है। तो फोटो और सिग्नेचर जो भी आपके होंगे सौ के बी से कम का होना चाहिए और ये जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए।
और अपलोड कैसे होगा, यहाँ पर नीचे लिखा हुआ है चूज़ फाइल, इस पर क्लिक करेंगे तो हमें अपनी फ़ोटोज़, हमारी जो गैलरी वहाँ पहुँच जाएंगे और वहाँ से हमें फ़ोटो सेलेक्ट करना होगा। और सेम इसी तरह से यहाँ पे सिग्नेचर भी हमें सेलेक्ट करना होगा। जब आप अपनी फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड कर देंगे तो नीचे आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिख जाएगा सेव एंड प्रोसीड का, इस पर आपको क्लिक कर देना होगा। इतना करने के बाद अब हमारे सामने जो न्यू पेज ओपन हुआ है, यहाँ पे हमें एंटर करना है एजुकेशनल डिटेल, ठीक है। तो इस पर जब हम नीचे की तरफ आएंगे तो नीचे यहाँ पे आपसे पूछा गया है आपके क्लास टेंथ की डिटेल, अगर आपने आईटीआई करी है तो उसकी डिटेल, और ट्वेल्थ करी है तो उसकी डिटेल। तो जितनी भी चीज़ें आपने करी हुई हैं सारी डिटेल आपको यहाँ पे एंटर करना होगा। लाइक मान लो मुझे अप्लाई करना है टेंथ वाले पे, तो मैं यहाँ पे टेंथ की डिटेल एंटर करूँगा। टेंथ वाले में बोर्ड का नाम पूछा गया है, ईयर ऑफ पासिंग, आपका स्कूल जो भी सेंटर था वो कहाँ पे था उस बारे में पूछा गया है, मार्क्स टाइप, मार्क्स सीजीपीए थी या परसेंटेज, और फिर आपको मार्क्स ऑब्टेंड कितना हुआ वो आपको यहाँ पे फिल कर देना होगा। नीचे आपको रोल नंबर फिल करना है और आगे यहाँ पे लिखा है रिजल्ट अवेटेड, मतलब कि क्या आपका रिजल्ट आ चुका है या नहीं आया। अगर आ चुका है तो इस पर टिक नहीं करना, और अगर नहीं आया तो इस पर आपको टिक करना होगा, ठीक है। अगर आपका रिजल्ट नहीं आया तो फिर ये जो सीजीपीए वगैरह है ये आपको फिल करने की ज़रूरत भी नहीं है। इसी तरह से आपने अगर आईटीआई कर रखी है तो आप उसका भी फिल कर देंगे, अगर आपने ट्वेल्थ करा है तो आप उसका भी फिल कर देंगे। तो जो जो चीज़ें आपने करी हुई है सारी आप यहाँ पे फिल कर देंगे सब कुछ। और सब कुछ फिल करने के बाद फिर यहाँ पे लिखा हुआ है सेव एंड प्रोसीड, इस पर आपको क्लिक करना होगा। इतना करने के बाद अब एक न्यू पेज ओपन होगा और यहाँ पे आपको डिटेल एंटर करनी होगी। जैसे कि सबसे पहले आपको एंटर करना होगा क्लास टेंथ के सब्जेक्ट्स की डिटेल आपको यहाँ पे एंटर करना होगा। इसमें आपको बताना होगा कि आपने कौन कौन से सब्जेक्ट पढ़े हैं, उसमें आपको मैक्सिमम मार्क्स कितना मिला है और कितने मार्क्स का पेपर था। ऐसे सारे सब्जेक्ट आपको फिल करने होंगे। सारे जो भी सब्जेक्ट्स आपने पढ़े हैं उस पर क्लिक करने के बाद नीचे यहाँ पर लिखा हुआ है सेव एंड प्रोसीड, इस पर आपको क्लिक कर देना होगा। इसके बाद सेम इसी तरह से क्लास टेंथ की तरह क्लास ट्वेल्थ के भी आपको सभी सब्जेक्ट की डिटेल यहाँ पे फिल करना होगा। और अगर आपने क्लास ट्वेल्थ नहीं पढ़ा तो इसको आप छोड़ भी सकते हैं, अगर आपने पढ़ा है तो यहाँ पे आप फिल कर देंगे। और उसके बाद फिर यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है सेव एंड प्रोसीड, इस पर आपको क्लिक कर देना होगा। अब क्लास टेंथ क्लास ट्वेल्थ सारी डिटेल के बाद अब यहाँ पे बारी है एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी के बारे में बताने की। तो अगर आप किसी एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी में शामिल थे तो इस बारे में आपको बताना होगा। लाइक यहाँ पे आप ऑप्शंस बहुत सारे आ रहे हैं, तो इनमें से आप किस एक्टिविटी में शामिल थे वो आपको बताना होगा। और फिर उसी चीज़ में आपके यहाँ पे क्या मिला हुआ है अचीवमेंट, वो भी आपको यहाँ पे बताना होगा। तो जो भी आपको मिला है अचीवमेंट वो आपको यहाँ पे बताना होगा। और ये बताने के बाद फिर नीचे यहाँ पे लिखा हुआ है सेव एंड ऐड न्यू, इस पर आपको क्लिक कर देना होगा अगर कुछ और भी है तो। और अगर नहीं है तो आप यहाँ पे प्रोसीड टू नेक्स्ट पेज कर सकते हैं। अब यहाँ पे हमें अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं। फोटो सिग्नेचर हम पहले अपलोड कर चुके थे, अब यहाँ पे हमें डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं। तो डॉक्यूमेंट्स की किसमें यार आपके यहाँ पे जो जो डॉक्यूमेंट मांगा जाएगा यहाँ पे डाल देंगे। मेरे से यहाँ पे टेंथ का मांगा गया तो यहाँ पे टेंथ का अपलोड कर दूंगा। आपसे जो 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 चीज़ें पूछी जाएंगी, लाइक आप अगर कैटेगरी ओबीसी एससी ये डालेंगे तो आपको उसका भी डॉक्यूमेंट यहाँ पे पूछा जाएगा। मैंने नहीं नहीं डाला था इसलिए मेरे से नहीं मांगा गया है। तो जो जो चीज़ें आपसे मांगी जाएंगी आपको यहाँ पे वो अपलोड करना होगा। डॉक्यूमेंट अपलोड करने के बाद फिर नीचे यहाँ पे लिखा होगा सेव एंड प्रोसीड, इस पर आपको क्लिक कर देना होगा।
अब यहाँ पे पूछा गया है कोर्स टाइप, किसके लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं। तो मैं अप्लाई करना चाहता हूँ यहाँ पे फुल टाइम डिप्लोमा कोर्सेज पे, मैं इस पर टिक कर दूंगा और यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है सेव एंड कंटिन्यू, इस पर मैं क्लिक कर दूंगा। इतना करने के बाद आपने जो फॉर्म फिल किया है इसका प्रीव्यू आपको यहाँ पे शो हो जाएगा। इसमें सारी डिटेल आप एक बार चेक कर लेना सब कुछ अच्छे से कि आपने यहाँ पे डिटेल सही फिल करी है नहीं फिल करी, और सब कुछ चेक करने के बाद फिर यहाँ पे एक बार देख लेना। नीचे आओगे तो यहाँ पे बोल रहा है आई कंफर्म द अबव, यहाँ पे टिक कर देना और नीचे यहाँ पे कंफर्म सबमिट पे क्लिक कर देना। मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ, लेकिन प्लीज़ आप लोग एक बार अपनी डिटेल को अच्छे से चेक कर लेना। अगर कोई गलती अभी भी पाई जाती है तो आप यहाँ पे गो बैक पे जाके अपनी डिटेल को ठीक कर सकते हैं, बट अगर आपने अभी ठीक नहीं किया तो बाद में आपको प्रॉब्लम होगी, इसलिए प्लीज़ अभी से यहाँ पे यहाँ पे डिटेल ठीक कर लो। इतना करने के बाद फिर से यहाँ पे ऑप्शन आपको आ गया है प्रोसीड टू पेमेंट, इस पर हम क्लिक कर देते हैं। और इतना करने के बाद अब हमें यहाँ पे पेमेंट का ऑप्शन दिखेगा जहाँ से हमें अपनी पेमेंट करनी होगी। दोस्तों यहाँ पे जो पेमेंट है, पेमेंट यहाँ पे पाँच सौ रुपये है कोर्सेज़ की। तो पेमेंट टाइप पूछ रहा है कैसे पेमेंट करना है, तो यहाँ पे एक ही ऑप्शन है ऑनलाइन का, इस पर आप सिलेक्ट करेंगे और उसके बाद फिर यहाँ पे आपसे ऑप्शन पूछा जाएगा, जो जो चीज़ें पूछी जाएंगी सब कुछ आप यहाँ पे डिटेल फिल करेंगे और यहाँ पे प्रोसीड कर देंगे और आपकी जो पेमेंट है वो यहाँ पे हो जाएगी। तो दोस्तों ये थी इन्फॉर्मेशन कि कैसे आपको अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है। तो I hope आपको सारी बातें समझ में आ गई होंगी। तो इसी के साथ वीडियो के ख़त्म करता हूँ। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और आपके जो भी डाउट्स कमेंट करके बताना, मैं उसका रिप्लाई कर दूंगा। और इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो में।